हेलो बच्चों, नमस्कार, जय श्री कृष्ण, राधे राधे। कैसे सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, मस्ती से पढ़ाई करोगे। आज का video बहुत स्पेशल होने वाला है, चाहे आप JEE 2025 में लिखने वाले हो, चाहे 26 में लिखने वाले हो, या फिर आगे के सालों में लिखने वाले हो और आप JEE की तैयारी कर रहे हैं। तो today we are going to talk about three weapons for JEE preparation. बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा सर इसमें आज हम क्या ऐसी बातें करने वाले हैं, तो बच्चों इसमें बिल्कुल वही बातें करने वाले हैं जो अक्सर आप क्लासेस के अंदर पूछा करते हैं। लास्ट ट्वेंटी ईयर से मैं JEE पढ़ा रहा हूं, IIT JEE की मैथ्स पढ़ा रहा हूं शिक्षा की काशी kota में। kota का नाम आप सभी जानते हैं, अच्छी तरीके से जानते हैं कि भाई IIT JEE preparation के मामले में, चाहे नीट की preparation में अव्वल दर्जे का शहर kota है। और kota को बनाने के लिए जो सबसे खास शख्सियत हैं वो है श्री वी के बंसल सर, जिन जिन्होंने kota कोचिंग का आधार रखा था। आ, मैं करीब छह सात सालों में, छह सात साल स्टार्टिंग के बंसल क्लासेस kota में पढ़ाया और वहीं से मैंने बहुत सारी चीजें सीखी कि भाई किस तरीके से बच्चों को पढ़ाना चाहिए, क्या कंटेंट देना चाहिए, किस तरीके से हम रिजल्ट्स की तरफ जा सकते हैं। और ये सब मैंने साक्षात श्री वी के बंसल सर के अंडर बहुत सारी चीजों को सीखा है। और इसमें जो खास बात होती थी वो अपनी स्टार्टिंग के लेक्चर्स में जब इलेवेंथ स्टार्ट होता था खासकर उस समय बच्चों को एक बात बहुत अच्छी तरीके से समझा देते, बिल्कुल दिमाग में क्रिस्टल क्लियर कर देते थे, भाई दो साल की जर्नी में आप जब पढ़ना चालू कीजिएगा तो आप देखिएगा कि हर दिन आप डेढ़ डेढ़ घंटे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स या जो कुछ भी चीजें चल रही हैं आपके लेक्चर्स, तो धीरे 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 करके आपके notes के पुलिंदे बनते जाएंगे। और अगर जो बच्चे आ, अपने notes को ऑर्गेनाइज वे में नहीं लिखेंगे या ऑर्गेनाइज वे में नहीं रखेंगे तो लास्ट में जब रिवीजन का समय आएगा तो कहीं ना कहीं उन बच्चों को रिवीजन में काफी दिक्कत आएगी और जिसकी वजह से उनका एग्जामिनेशन भी हो सकता हो गड़बड़ा जाए। तो आज वही सारी बातों को लेकर आया हूं आपके बीच में, उन तीनों पॉइंट्स पे आने वाले हैं और चलते हैं इस video को शुरू करने के लिए। लेकिन सबसे पहले आग्रह करूंगा आप सभी बच्चों से कि सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो I hope आपने सब्सक्राइब कर लिया होगा। सबसे पहली बात यह समझ लीजिए कि भैया class notes are an effective way for revision. आप सभी बच्चे जानते हैं कि जब हम रिवाइज करने की तरफ जानते जाते हैं तो कहीं ना कहीं क्लास notes लेके खोलते हैं। क्लास notes लेके खोलते ही सबसे पहली दिक्कत क्या आती है कि हम उन्हीं सब चीजों को, हमारा दिमाग उन्हीं सब चीजों को पढ़ने में आपको एंगेज कर देता है जो आपको पहले से पता है। और जैसे ही आपको जो चीजें पहले से पता है और आप उन सब चीजों में एंगेज होते हैं तो थोड़ी देर के बाद आपको धीरे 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 उबासी आने लगती है, नींद आने लगती है, लगता है कि यार ये रिवीजन वगैरह तो बेकार की चीज है क्योंकि मुझे सब तो आती है चीजें, है ना, और जब सब आती है तो फिर रिवाइज करने में मेरा तो टाइम वेस्ट हो रहा है, इससे अच्छा कुछ मैं नया पढ़ लूं। और कहीं ना कहीं रिवीजन अगर पक्का नहीं होता है तो फिर होता है क्या कि हमारे एग्जामिनेशन में नंबर नहीं आते, हमें एग्जामिनेशन हॉल में जाके पता चलता है कि अरे यार ये तो भूल गया था।
लेकिन जब रिवाइज कर रहे होते हैं तो हमें दिखता है कि यार ये चीज तो हमारी, तो आज यही तीन वेपन्स, मतलब एक तो short notes के बारे में बात करेंगे, formula book के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ एरर बुक के बारे में बात करेंगे। ये सारी चीजें हम बच्चों को हर साल बतलाते हैं और जो बच्चे इस बातों को पूरे ईमानदारी से दिल लगा के फॉलो करते हैं, डेफिनेटली उनकी रैंक आने से दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं सकता है बच्चों। तो सर्वप्रथम हम बात करते हैं short notes के बारे में। short notes के बारे में बच्चों को बहुत रहता है कि सर short notes kaise banaye। तो भाई short notes बनाने का हम बिल्कुल आपको एक सिंपल सा तरीका बतलाएंगे, सिंपल सी चीज बतलाएंगे। आ, सबसे पहली चीज है कि short notes का मतलब ये नहीं होता है कि यार फॉन्ट साइज छोटी कर लें और वो सारी चीजें लिख दें जो हमारी क्लास की कॉपी में लिखा, लिखा हुआ है, है ना। तो बहुत सारे बच्चे इस तरीके से भी काम करते हैं कि भाई वो मेहनत करके बहुत क्लास notes बनाते हैं। मैं उनकी इंटेंशन पे डाउट नहीं कर रहा हूं और उनकी इंटेंशन को नहीं कह रहा हूं कुछ भी, आ, इंटेंशन बहुत अच्छी है, short notes बनाते हैं, लेकिन क्या करते हैं सबको छोटा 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 लिखते हुए और पूरा short notes बनाते हैं और करीब करीब सारी चीजें लिख लेते हैं और करीब करीब सारी चीजें लिख लेते हैं। तो होता क्या है कि वो कहीं ना कहीं notes का ही रेप्लिका बन जाती है आपकी, और फिर आप जब उसको चाहते हैं कि यार बहुत अच्छा कर पाएं, उसको स-, पढ़ पाएं, तो बहुत बार पढ़ने में भी दिक्कत आती है और कहीं ना कहीं उसकी वजह से, आ, क्योंकि नॉर्मली जो हम फॉन्ट पढ़ रहे होते हैं उस फॉन्ट में वो नहीं होता है, तो कहीं ना कहीं हमारे वो डिस्ट्रैक्शन भी होता है कि यार ये समझ में नहीं आ रहा है, ये चीज ठीक से नहीं फॉलो कर पा रहे हैं ना। तो देखो short notes बनाने के लिए सिंपल सी बात है, आप भैया ए फोर साइज पेपर लीजिए। मुझे इस चैप्टर का मोनोटोनोसिटी का short notes बनाना है, तो क्या क्या इंक्लूड करूंगा short notes में, पहले तो वो सोचूं। तो भाई शुरू में ही ध्यान रखिएगा कि ऐसा ना हो कि आप short notes बनाने में लग जाएं, चैप्टर पढ़ते ही नहीं बनाएंगे भाई, है ना। चैप्टर पढ़ने के बाद जब एक बार आप रिवाइज कर चुके हो, आप एक बार उससे रिलेटेड टेस्ट दे चुके हो, उसके बाद short notes बनाने की उस चैप्टर की प्रक्रिया को चालू कीजिएगा। यानी कि कम से कम एक बार तो रिवीजन हो चुका हो, सो that कि आपके दिमाग में क्लैरिटी हो कि यार इसमें से क्या चीजें मुझे याद है, क्या चीजें मैं भूल गया हूं। तो पहली चीज याद रखिएगा कि सबसे पहला पॉइंट है आपके लिए कि आपको कहीं से भी वो चीजें नहीं लिखनी है जो आपको आती है, क्योंकि जैसे ही तुम वो लिखोगे तुम्हारा दिमाग उसको पढ़ेगा और बोलेगा कि यार मुझे तो सब आता है ना। तो अब मेरे को समझ में आ गया कि भाई ये चीज नहीं लिखनी है, और इसकी वजह से ही हमारा एक तो short note जो है ना लॉन्ग notes की तरफ जा रहा है, और ये चीजें अगर हम डिस्कार्ड करते हैं, अब जैसे मोनोटोनोसिटी है तो कोई बोले कि सर डेफिनेशन लिख लेते हैं कि थ्रू आउट इंक्रीजिंग, थ्रू आउट, क्यों लिखना है, पता ही तो है। हाँ, कोई बोले कि सर इंटरवल में कैसे चेक करते हैं, किसी पॉइंट पे कैसे चेक करते हैं, तो ठीक है किसी पॉइंट पे कैसे चेक करते हैं, ग्राफ से बना लीजिए और छोटा सा कंडीशन उसका लिख लीजिए, है ना। फिर उसके बाद हम लोग को दिखता है कि यार उसमें, अ, F X one greater than F X two या इस तरह की बातें हैं, तो छोटी-छोटी जो बातें हैं वो लिख लीजिए कि भाई इंक्रीजिंग है तो F X one greater than F X two क्या देगा, और इस तरह की बातों को लिख लीजिए, है ना। तो सो that कि आपको दिमाग में रहे कि हाँ ये चीज है, हालांकि ये भी चीज तुम्हें पता है, है ना, बहुत हद तक अगर आपने अच्छी तरीके से प्रॉब्लम प्रैक्टिस कर रखी है तो ये चीज भी पता है, तो इसको भी चाहो तो तुम स्किप कर सकते हो। दूसरा, अब मेरे को समझ में आया कि अच्छा ये चीज नहीं लिखनी है। दूसरा, जो आपको लगा टेस्ट देने के बाद या जब आप पहली बार रिवाइज कर रहे थे, क्लास के क्वेश्चंस कर रहे थे, तो आपको पता चला कि यार ये चीजें मैं गलत कर रहा हूं, है ना, यहां पे मैंने सॉल्व करते करते ये गलती कर डाली, है ना, तो वो चीज आप यहां पे लिख सकते हैं ना। ये क्लास notes की बात कर रहे हैं ना, एग्जाम ने, आ, एग्जाम की बात नहीं कर रहे हैं ना। क्लास notes के जब सवाल सॉल्व कर रहे हो, रिवाइज कर रहे हो, जो गलत कर दिया या कोई चीज ऐसी गलती, गलती कर दी उसको लिखिए आप, क्योंकि वही कहीं ना कहीं आपके नंबर से रोक रहा है।
अब मैंने उसको लिख लिया। अब मेरे को लगता है कि यार ये वाले जो प्रॉब्लम्स है ना, ये बहुत सही प्रॉब्लम्स है भाई, मतलब पूरा कचरा इकट्ठा नहीं करना है, है ना। तो हम पहले तो वो प्रॉब्लम्स मार्क कर दें और सिर्फ उन प्रॉब्लम्स को लिख दें, है ना, क्वेश्चंस को लिखें ओनली, है ना, सॉल्यूशंस ना लिखें इसमें। तो यानी ए फोर साइज एक पेपर ले लिया हमने और उसमें जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको भी लिख दिया हमने, है ना, जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको भी लिख दिया, सारे प्रॉब्लम्स लिखते जा रहे हैं, है ना, और सिर्फ उतना ही कॉन्सेप्ट लिख रहे हैं जो कॉन्सेप्ट हमें लगता है कि हम भूल जा रहे हैं, है ना। सेम चीज आप फिजिक्स के लिए भी कर सकते हैं, केमिस्ट्री के लिए भी कर सकते हैं, अपने टीचरों को पूछकर, ठीक है ना। अब हमने भाई प्रॉब्लम सारे के सारे लिख डालें और उसके बगल में हम उसका क्या लिख सकते हैं, कहीं ना कहीं उसका आंसर लिख सकते हैं, सो that कि अब जब हम नेक्स्ट टाइम रिवीजन करने जाएं तो पूरी पोथी खोल के ना बैठ जाएं, है ना, हम बस इस पेज को लें, है ना, ये बिल्कुल स्टेपल, अगर मान लीजिए तीन पन्ने बन रहे हैं तो तीन पन्ने बिल्कुल स्टेपल कर लीजिए, है ना। कुछ कुछ ऐसी जगहों पे आपको हो सकता हो कि ज्यादा प्रॉब्लम्स हो, है ना, कुछ चैप्टर्स में ऐसे हो सकते हैं कि कॉन्सेप्ट थोड़े से ज्यादा हो, है ना, तो वो सारी चीजें हो सकती हैं। तो हमें ए फोर साइज पेपर में उसको हमने कर दिया, हेडिंग डाल दी, भाई ये चीज है, है ना। अब जैसे मान लो कि तुमने काम किया, मेहनत करी, बहुत अच्छा मेहनत किया, और कहीं जाके तुम्हें ये रियलाइज हुआ कि ये जो मैंने पॉइंट लिखा था ना यहाँ पे सर, ये मुझे अच्छी तरीके से समझ में आ गया, तो अब आप शॉर्ट नोट से वो भी हटा दीजिए, सो that कि आपको क्लियर हो जाए कि भैया अब इसको नहीं पढ़ना है क्योंकि ये मेरे को लॉन्ग टर्म मेमोरी में जा चुका है, अब ये मेरे शॉर्ट टर्म मेमोरी से लॉन्ग टर्म मेमोरी में ट्रांसफर हो चुका है ना। इनमें से कुछ प्रॉब्लम्स ऐसे लगते हैं कि नहीं सर ये क्लास नोट्स के अलावा ये शीट वाला प्रॉब्लम भी मेरे को एक थोड़ा सा अच्छा लगा, है ना। बहुत ज्यादा लालची मत बन जाइएगा कि सभी लिख लेंगे, है ना, सब मत लिखिएगा भैया, है ना। लगता है कि शीट के इन क्वेश्चंस जो है ना, ये नहीं कि मान लो कि पांच से सात सवाल हैं जो लगता है कि यार ये बड़े अच्छे सवाल हैं, उनको भी आप एक्सरसाइज शीट या मॉडल के यहाँ पे लिख सकते हैं, सो that कि अब आपको क्लैरिटी हो गई कि शॉर्ट नोट्स जब भी, यानी कि इस चैप्टर मोनोटोनिसिटी को जब मैं रिवाइज करूंगा तो ये है मेरे शॉर्ट नोट्स, खटाखट इसके सवाल करते जाऊंगा, आंसर्स मिलाऊंगा, काम मेरा खत्म हो जाएगा। फिर लगता है कि नहीं सर अब मन खराब हो गया है ना, बहुत बार कर लिया इसको, दो तीन बार हमने बिल्कुल अच्छी तरीके से धकच दिया है। तो उसके बाद आप क्या कीजिए कि एक काम कीजिए कि ए फोर साइज पेपर में एक और पेज ऐड कर दीजिए। अब कोई आपको अलग सवाल लग रहे हो उनको ऐड कर लीजिए, यानी कि इसको आप डायनेमिक बना सकते हैं। इस पूरी चीज प्रक्रिया को आप डायनेमिक बनाकर फिर अपने शॉर्ट नोट्स को बहुत अच्छी तरीके से संग्रहित कर सकते हैं, ठीक है। और मल्टीपल टाइम रिवीजन कीजिए, जितनी बार रिवीजन कीजिएगा उतना मजा आएगा आपको, है ना, उतना ज्यादा आपका चीजें पक्का होती जाएंगी, ठीक है। तो चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं हम लोग फॉर्मूला नोट्स की तरफ। तो फॉर्मूला नोट्स में हम क्या करें, तो बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे यार फॉर्मूला नोट्स और शॉर्ट नोट्स एक जगह नहीं बना सकते। बिल्कुल बना सकते हैं, मेरी तरफ से कोई दिक्कत नहीं है। आप बशर्ते इस चीज का ध्यान रखिए कि कुछ कुछ ऐसे चैप्टर्स होते हैं जहां फॉर्मूले बहुत ज्यादा होते हैं, फॉर्मूले की बरसात होती रहती है यार उसमें, है ना। तो आप शॉर्ट नोट्स में अगर उसको बहुत ज्यादा इंक्लूड करोगे तो आपको शॉर्ट नोट्स पढ़ने में भी दिक्कत आएगी, है ना। तो फिर इसको सेपरेट रखने से क्या फायदा होगा, इसको सेपरेट रखने से फायदा होगा कि अगर आपके दिमाग में ये क्लियर है कि मुझे रिवाइज करना है या मुझे फॉर्मूले देखने हैं, अगर लगता है कि नहीं यार फॉर्मूले भूल गए तो सीधा आप फॉर्मूला नोट्स देखिए, मतलब आपका टाइम ज्यादा वेस्ट नहीं हो। क्योंकि जब आप ऑर्गेनाइज वे में चीजों को रखते हैं तो आप फटाफट से वो काम कर लेते हैं, वो अचीवमेंट लेकर आ जाते हैं जो आपको एक्चुअली चाहिए होता है उस समय, राइट। तो जैसे अगर फॉर्मूला नोट्स में क्या रखें, तो फिर से वही वाली चीज ध्यान रखिएगा बच्चों कि जो जानते हैं उसको बिल्कुल मत लिखिए इसमें फॉर्मूले में। तो जो फॉर्मूला भूल जाते हैं जैसे बहुत सारे फॉर्मूले होते हैं कि जिसको हम भूल जाते हैं तो उसको लिखिए। दूसरा क्या करना है, जो फॉर्मूले भूल जाते हैं उसको लिखिए, है ना, पहली चीज। अब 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 क्या करना है, अब कभी-कभी कुछ फॉर्मूले होते हैं ना अंडर सर्टेन रेस्ट्रिक्शन ट्रू होते हैं। तो क्या होता है, है ना, क्या होता है, बहुत बार एग्जामिनेशन हॉल में हम वो फॉर्मूला लगा देते हैं, है ना, हम वो फॉर्मूला लगा देते हैं और रेस्ट्रिक्शन ध्यान ही नहीं रहता। ऐसे बहुत सारी चीजें फिजिक्स में भी होती हैं कि भाई अंडर दिस कंडीशन ये फॉर्मूला आ रहा है, है ना, और पता चलता है कि क्वेश्चन जब हम एग्जामिनेशन हॉल में कर रहे हैं तो वो रेस्ट्रिक्शन का हमने ध्यान ही नहीं रखा, पता चले वो रेस्ट्रिक्शन था ही नहीं, आपने फॉर्मूला लगा दिया। और ऐसा बहुत बार हुआ होगा, अगर हुआ है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर बतलाइए सभी बच्चे कि कितनी बार आपने ऐसी गलतियाँ कर रखी हैं। और ये गलतियाँ मैं बतला रहा हूँ ना, एक दो बार नहीं होती है, बार बार होती है, ये गलतियाँ बार बार होती हैं। तो इस चीज का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि वो चीजें रेस्ट्रिक्शंस लिखिए और उसको लाल कलर से लिखिए, है ना। जैसे अभी क्या है कि बहुत सारे ऐसे फॉर्मूले हैं जो आपको लगता है डाइसी के, हाँ यार ये करीब करीब याद रहते हैं, तो आप उसको चाहें तो पेन बदल के लिख सकते हैं, टैगिंग अपने दिमाग में, मतलब दिमाग मतलब आपको दिख जाए कि भाई ब्लू पेन से लिख दिया, है ना। कोई फॉर्मूले ऐसे हैं कि बिल्कुल यार ये तो गलत हो ही जाता है मेरा, तो रेड लाल निशान लाल चिन्ह के साथ लिखिए, रेड पेन के साथ लिखिए, थोड़ा पेन when के कलर थोड़ा सा इसमें आप बदल सकते हैं, सो दैट कि आप जब देख रहे हो तो आपको फटाफट आपका दिमाग देख पाए कि यार रेड वाले जो है ना पहले तो उसको देख लेते हैं ना, ठीक है। तो इस तरीके से आप फॉर्मूला नोट्स को भी आप बहुत सही तरीके से आ, मेरे ख्याल से ऑर्गेनाइज कर सकते हो, जितना बेस्ट तरीके से कर सकिए उतना ज्यादा बेहतर रहेगा, है ना। And the third is the mistake notes. ये एग्जामिनेशन हॉल से निकलने के बाद की बात है, है ना, एग्जामिनेशन हॉल से निकलने की बात है। और मैंने कसम से बतला रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे बहुत कहते हैं ना कि टॉपर स्टूडेंट्स को भी देखा जिनके नंबर्स में सीरियसली बहुत ज्यादा फर्क पड़ जाता है कि भाई अगर उन्होंने एरर एरर बुक बना रखी है। ऐसा एक स्टूडेंट 2000 मेरे ख्याल से 17 या 18, 18 में शायद आ, या एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा मेरे को, लेकिन हाँ 2018 या 19 में विभव अग्रवाल था, आ, उसकी A I R I think 20 आई थी, है ना, और उसकी गलतियाँ काफी सारी होती थी और वो लास्ट में काफी परेशान भी रहता था, है ना, और लास्ट में जाके उसने काफी अच्छा कोपअप भी किया और ए I R 20 तक ही पहुँचा। और उसकी भी बहुत सारी सिली मिस्टेक्स और इस तरह की गलतियाँ होती हैं। और जब इस तरह से उसने काम करना चालू किया तो डेफिनेटली उसका प्रोग्रेस भी बहुत ज्यादा हुआ। तो भाई ये जो एरर बुक है इसको कब बनाएँगे हम? जब एग्जामिनेशन हॉल से निकले, हमने अपने एग्जामिनेशन पेपर को एनालाइज कर लिया, हमने देखा कि क्या गलतियाँ करी हैं हमने, है ना, और उन गलतियों में क्या-क्या चीजें हैं जो सुधारी जा सकती हैं बहुत आसानी से। कॉन्सेप्चुअल अगर कोई गलती है आपकी, या आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं यार इसमें ये फॉर्मूले की गलती हो गई है, या क्वेश्चन रीडिंग में मैंने किसी स्टेटमेंट को अच्छी तरीके से इंटरप्रेट नहीं किया है। बहुत बार स्टेटमेंट इंटरप्रिटेशन में बच्चे फंस जाते हैं, लैंग्वेज में फंस जाते हैं। तो भाई अगर इस तरह की कोई चीज आप गलत कर रहे हैं तो फिर उसको एरर बुक में नोट डाउन कीजिए, सो दैट कि एग्जामिनेशन में जाने से पहले इन एरर्स को मैं एक बार देख लूँ। मैं मानता हूँ ऐसा कि हर बार अलग तरह की गलतियाँ हो सकती हैं, ऐसा भी हो सकता है कि कुछ गलतियाँ रुक जाएँ कुछ नई गलतियां हो और हो सकता हो कि कुछ गलतियां रिपीट भी हो। तो इस एरर बुक में लिखने से बार-बार जब आप एरर बुक को देखिएगा तो आपको एग्जामिनेशन से पहले ये कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि यार ये वाली गलतियां नहीं करनी। तो जब उस तरह की गलती हो रही होगी तो मेरा मानना है कि अलर्ट नोटिफिकेशन आपके दिमाग में, जैसे मोबाइल में अलर्ट नोटिफिकेशन आता है, आपके दिमाग में भी एक टाइम पे अलर्ट नोटिफिकेशन आएगा कि भाई ये चीज शायद यहां पे गड़बड़ हो सकती है। अगर आपने उसको अनसुना कर दिया तो दैट इज योर मिस्टेक, लेकिन अगर आपने उसकी बात सुन ली और ध्यान दिया कि भाई क्या चीज ऐसी थी जो यहां गलत होती है, तो फिर मेरा मानना है कि आप बहुत अच्छा करके जाइएगा। तो मेरे हिसाब से मिस्टेक नोट्स यानी कि एरर बुक जो है अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कमेंट में यह भी लिखकर बतलाइएगा कि कौन कौन से ऐसे बच्चे हैं जो एरर बुक बना रहे हैं, क्योंकि वही कहीं ना कहीं जाकर बहुत अच्छा करने वाले हैं एग्जामिनेशंस में। ये जितनी बातें मैंने बस बताई हैं कि अगर ऐसा कोई बच्चा है हमारा जिसको लगता है कि यार ये तो अगले टेस्ट से ही रिजल्ट देने लग जाएगा, बल्ले बल्ले हो जाए, तो ऐसा भाई कुछ नहीं होने वाला है। It is all gradual development तरीके। हम जो कहते हैं कि हर दिन अपना कम से कम अगर एक परसेंट भी हम इंक्रीज कर पा रहे हैं, अपने आप को बेहतर बना पा रहे हैं पुराने दिनों से, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो अल्टीमेटली बहुत ज्यादा रिफ्लेक्ट होने वाला है अपने फाइनल, आ, रिजल्ट्स में। तो मैं तो बस आपको यही सलाह दूंगा कि इन सब चीजों को, आ, थोड़ा पेशेंस से, है ना, हैंडल करना सीखिए और कोशिश कीजिए कि इसको इनका, मतलब बहुत बार ऐसा लगेगा कि यार ये काफी बोरिंग सा जॉब है, लेकिन ऑफकोर्स ये छोटी-छोटी बातें ही अल्टीमेटली आपके रिजल्ट में बहुत ज्यादा मैटर करने वाली है दोस्तों, है ना। तो माई कंक्लूजन इज कि follow all the three points, uh, full heartedly so that ये आप अपने एग्जामिनेशन में मचा के आओ। थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए सभी बच्चे अपना ध्यान रखें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, बाय।